Top five best OnePlus smartphones in the world 2024। तो OnePlus जो स्मार्टफोन ब्रांड है ना, वो अपने मिड रेंज Flagship लेवल के स्मार्टफोन के लिए जाना जाता है। OnePlus ने ओवर the years अपने ट्रू कस्टमर्स और ब्रांड वैल्यू को बनाया है, जो कि सिर्फ OnePlus के ही स्मार्टफोन को प्रीफर करते हैं। OnePlus के लिए 2022 इतना कुछ खास था नहीं, पर 2023 में OnePlus ने बहुत सारे स्मार्टफोन्स को लॉन्च किया और सारे के सारे स्मार्टफोन बहुत ही अच्छे थे। और अभी साल की शुरुआत में ही OnePlus ने अपनी Flagship सीरीज को लॉन्च कर दिया है। तो अगर आप भी अभी के टाइम पे कोई सा एक बेस्ट OnePlus का स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो आज की शानदार वीडियो में आपको बताने वाला हूं 30,000 से लेकर सत्तर अस्सी हजार तक के बजट रेंज में आने वाले पांच best OnePlus smartphones के बारे में, जिन्हें आप अभी 2024 में जरूर कंसीडर कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर फिफ्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है OnePlus की तरफ से OnePlus nord 3। तो दोस्तों अगर आपको एक true mid range flagship level का स्मार्टफोन चाहिए 30,000 के बजट में, तो अभी के टाइम पे आप इस बजट में OnePlus की तरफ से Nord 3 के साथ जरूर जा सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.74 इंचेस की 1.5 के super fluid AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो कि एक 10 बिट वाली पैनल है। 1415 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और अलर्ट स्लाइडर का सपोर्ट भी दिया गया है। यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 9000 वाला एक Flagship processor मिलता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पे आता है, ऑक्सीजनओएस 13.1 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलेगा। 5000 mAh की बैटरी और 80 वोट का super VOOC fast charging support मिलने वाला है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सोनी का IMX 890 वाला Flagship सेंसर है, OIS और EIS का सपोर्ट मिलता है। दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 4K तक की वीडियो 60 FPS पर रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाते हैं। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे डॉल्बी एटमॉस की तरफ से। 4129 mm स्क्वायर का vapour chamber liquid cooling system है। LPDDR5X की रैम है, UFS 3.1 की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट है eight GB RAM plus one twenty eight GB ROM वाला, वो आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर फोर्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है OnePlus की तरफ से OnePlus 12R और OnePlus की तरफ से OnePlus 11R। क्योंकि अभी के टाइम पे दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग बिल्कुल सेम है, तो पर्सनली मैं आपको OnePlus 12R को रिकमेंड करूंगा, क्योंकि 12R लेटेस्ट भी है और वहां पर आपको बेटर स्पेसिफिकेशन भी मिलती है। बाकी अभी के टाइम पे 12R लॉन्च हो चुका है, तो आने वाले टाइम में 11R की प्राइसिंग में आपको प्राइस ड्रॉप देखने को जरूर मिल जाएगा। बाकी अगर आने वाले टाइम में प्राइस ड्रॉप होता है और 30 से 35,000 के बजट में 11R मिलता है, तो उस बजट में वो स्मार्टफोन एक बेस्ट रिकमेंडेड चॉइस रहने वाली है। बाकी बात कर लेते हैं OnePlus 12R के स्पेक्स की, तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस की AMOLED Pro XDR display देखने को मिल जाती है, जो कि 120 Hz के अडेप्टिव refresh रेट पे वर्क करती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, कॉर्निंग का गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट दिया गया है। बात करें processor की तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 वाला एक Flagship 5G processor मिलता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पे आता है, ऑक्सीजनओएस 14 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 5500 mAh की एक बिग बैटरी भी मिल जाती है, जो कि 100 वोट के super VOOC charging speed को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सोनी का IMX वाला Flagship सेंसर है, ओआईएस और ईआईएस का सपोर्ट मिलता है। दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 4K तक की वीडियो 60 एफपीएस पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। उसके साथ साथ pro XDR, super night mode, portrait और प्रो मोड जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं डॉल्बी एटमॉस की तरफ से। सेगमेंट का लार्जेस्ट 9140 mm स्क्वायर का vapour chamber liquid cooling system मिलने वाला है। LPDDR5 की रैम है, UFS 3.1 की स्टोरेज है। अगर आप बेस वेरिएंट के साथ जाते हैं, अगर आप हाईएस्ट वेरिएंट के साथ जाते हैं तो वहां पर आपको UFS 4.0 की स्टोरेज मिलने वाली है। फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो इस स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट आपको थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन में मिल जाता है। अगर आप हायर वेरिएंट के साथ जाते हैं तो sixteen plus two fifty six GB ROM वाला वेरिएंट आपको फोर्टी फाइव ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर थर्ड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वन प्लस की तरफ से OnePlus 11। तो अगर आपका बजट है फिफ्टी से फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है तो अभी के टाइम पे आप वन प्लस की तरफ से 11 के साथ जा सकते हैं, जो कि एक जनरेशन पुराना जरूर है पर स्टिल फिफ्टी थाउजेंड के बजट में कंसिडर किया जा सकता है। प्राइसिंग फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है। यहाँ पर भी अभी के टाइम पे प्राइस ड्रॉप नहीं हुआ है, पर आने वाले टाइम में यहाँ पर भी आपको प्राइस ड्रॉप देखने को मिल सकता है। बाकी सेल के टाइम में ये स्मार्टफोन आपको अंडर फिफ्टी थाउजेंड के बजट में इंक्लूडिंग बैंक ऑफर आराम से मिल जाता है। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.7 इंचेस की क्वाड एच डी प्लस वाली two K super fluid AMOLED display मिलती है, जो कि वन ट्वेंटी एच के refresh रेट पे वर्क करती है। कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है, अलर्ट स्लाइडर का सपोर्ट भी मिलता है। बात करें processor की तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन एट जेन टू वाला एक Flagship फाइव जी processor मिल जाएगा। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पे आता है, ऑक्सीजन ओएस 13 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलने वाला है। फाइव थाउजेंड एम एच की एक बिग बैटरी और वन हंड्रेड वॉट का super VOOC fast charging support मिलेगा। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सोनी का I am x eight ninety वाला सेंसर है, ई आई और ओ आई का सपोर्ट दिया गया है। दूसरा कैमरा 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा कैमरा 32 मेगापिक्सल का टेलीफोटो पोर्ट्रेट शूटर है। फ्रंट में भी आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। यहाँ पर आपको 8K तक की वीडियो 24 एफपीएस पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। 4K तक की वीडियोस आप 60 एफपीएस पे रिकॉर्ड कर पाएंगे। Kryo velocity VC liquid cooling system मिल जाएगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं डॉल्बी एटमॉस की तरफ से। L P D D R five की रैम है, UFS 3.1 की स्टोरेज है। अगर आप बेस वेरिएंट के साथ जाते हैं, अगर आप हायर two fifty six GB ROM वाले वेरिएंट के साथ जाते हैं तो वहां पर आपको UFS 4.0 की स्टोरेज मिलेगी। फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट है eight plus one twenty eight GB ROM वाला वो आपको fifty six thousand ninety three ninety nine rupees में मिल जाएगा। अगर आप सेल के टाइम पे परचेस करते हैं तो स्मार्टफोन आपको आराम से फिफ्टी से फिफ्टी टू थाउजेंड के बजट में मिल सकता है। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर सेकंड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है रिसेंटली लॉन्च वन प्लस की तरफ से OnePlus 12। दोस्तों अगर आपको सिक्सटी से सिक्सटी फाइव थाउजेंड के बजट में कोई सा एक बेस्ट Flagship लेवल का वन प्लस का स्मार्टफोन चाहिए तो नो डाउट वन प्लस की तरफ से रिसेंटली लॉन्च OnePlus 12 एक बहुत ही अच्छी चॉइस है, इसे आप जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.82 इंचेस की two K AMOLED pro XDR display देखने को मिल जाती है, जो कि वन ट्वेंटी एच के refresh रेट पे वर्क करती है। कॉर्निंग का गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट मिल जाता है, 4500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलने वाली है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और अलर्ट स्लाइडर भी मिल जाएगा।
बात करें processor की तो क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 वाला एक flagship 5G processor मिलता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पे आता है, ऑक्सीजनोएस 14 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 5400 mAh की बिग बैटरी और 100 वोट का सुपरवूक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलने वाला है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सोनी का LYT808 वाला सेंसर दिया गया है, वॉइस और EIS का सपोर्ट मिल जाएगा। दूसरा कैमरा 64 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप जूम लेंस है, जहां पर आपको 3x तक ऑप्टिकली जूम, 6x तक इन सेंसर जूम और 120x तक डिजिटल जूम का सपोर्ट मिलता है। तीसरा कैमरा आपको 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर मिल जाएगा और फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको हेजल ब्लेड की ब्रांडिंग मिल जाएगी। 4 जेन हेजल ब्लेड कैमरा यूज किया गया है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे हेजल ब्लेड के मोड्स मिल जाएंगे। 8K तक की वीडियो 24 FPS पे और 4K तक की वीडियो 60 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन भी मिलने वाला है। 9140 mm स्क्वायर का Kryo velocity VC liquid cooling system मिल जाता है। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे डॉल्बी एटमॉस की तरफ से। LPDDR5 की रैम है, UFS 4.0 की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का twelve GB RAM plus two fifty six GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिलने वाला है sixty four thousand nine hundred ninety nine rupees में। उसके बाद फाइनली बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में वन पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वन प्लस की तरफ से Oneplus Open. तो दोस्तों अगर आप अभी के टाइम पे कोई सा अल्टीमेट Flagship लेवल का वन प्लस का स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो अभी के टाइम पे आप Oneplus Open के साथ जा सकते हैं, जहां पर आपको फोल्डेबल डिजाइन मिलने वाला है और वन प्लस की तरफ से आने वाला सबसे बेस्ट प्रीमियम और सबसे महंगा स्मार्टफोन है, जिसकी प्राइसिंग आपको एक लाख से ऊपर मिलने वाली है। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्पेक्स की, तो यहाँ पर जो आपको मेन display मिलने वाली है वो मिलने वाली है 7.82 इंचेस की 2K flexi fluid AMOLED display, जो कि LTPO 3.0 वाली टेक्नोलॉजी पे वर्क करती है। 120 Hz तक का refresh रेट मिल जाएगा, 2800 की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी। सेकेंडरी display आपको 6.31 इंचेस की 2K super fluid AMOLED display मिल जाती है, जो कि 120 Hz तक के refresh रेट पे वर्क करती है। साइड माउंट fingerprint scanner मिल जाएगा, अलर्ट स्लाइडर का सपोर्ट दिया गया है। 5.8 mm की थिकनेस मिलने वाली है, 11.7 mm की थिकनेस मिल जाएगी फोल्ड करने के बाद। यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 वाला एक Flagship 5G processor मिलता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पे आता है, ऑक्सीजनोएस 13.2 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 4805 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो कि 67 वोट के सुपर वूक चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है। सोनी का LYT808 वाला सेंसर यूज किया गया है, जो कि सीमोस सेंसर है, OIS और EIS का सपोर्ट मिल जाएगा। दूसरा कैमरा 64 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप जूम लेंस है, जहां पर आपको 3x तक ऑप्टिकल, 6x तक इन सेंसर और 120x तक डिजिटल जूम का सपोर्ट मिलता है। तीसरा कैमरा आपको 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर मिलता है। कवर स्क्रीन में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाएगा और फ्रंट में 20 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैक में आपको हेजल ब्लेड की ब्रांडिंग मिल जाती है, बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स दिए गए हैं, हैप्टिक एक्स एक्सिस लीनियर मोटर मिल जाती है, रियलिटी स्पीकर्स दिए गए हैं, नॉइस कैंसिलेशन सपोर्ट मिल जाएगा डॉल्बी एटमॉस की तरफ से।
L P D D R five की रैम है, U F S four point O की स्टोरेज और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का sixteen G B RAM plus five hundred twelve G B ROM वाला वेरिएंट आपको मिलने वाला है one lakh thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees में। तो दोस्तों ये तो थे हमारे लिस्ट के top five best OnePlus smartphone जिन्हें आप 30,000 से लेके सत्तर अस्सी हज़ार और एक डेढ़ लाख के बजट में कंसिडर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आज की जबरदस्त वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।